डेली कनेडियन न्यूस बुलेटन इन हिंदी एंद उर्दू, अउनली एट टेग टीवी टेग टीवी अप्टेट्स यू अबाउट करोना सिचुएशन इन कैनडा एंड अराउंड गलोग कैनडा में करोना वारस से हलाकतों की तादाद 2,000 से तजावस कर गई मुल्क में करोना वारस केसिस की तादाद 4,190 हो चुकी है अंटेरियो के प्रीमे की जाने से लॉंग टर्म के सैंटर्स में करोना वारस के पहलाओ पर काबू पाने के लिए फोच की मदद तलब की गई है मौन्ट्रियाल के एक हस्पताल में कैंसर और डालसिस के मरीज भी करोना वारस से मतासिर हो गए कैनेड़ा और अमरीका की सरहदों को सियासी पना के मतलाशियों के लिए खोल दिया गया जबके दोनों अमालिक की सरहद के तारीखी लॉकडाउन में तौसी की गई है कैनेड़न सूबे क्योबेक में लांग टरम केर होम्स को अमले की कमी का सामना वफाकी हकूमत से मज़ीद एक हजार फौजी एहलकार भेजने की दर्खास्त की है दुनिया भर में कुरोना वाइरस से मतासर अफराग की तादा 27 लाग हो चुकी है जबके इस ते हलाकते 1,86,235 हो गई अमरीकी सदर डानल्ड टरम ने करोना लॉकडाउन से मतालिक कहा है कि अमरीका में वेंटिलेटर्स का मसला हल हो चुका है मुम्किन है कि ये वाइरस वापिस ना आए चीन ने आलमी अधारा इस्तेहर डवल्यू एचो को आलमगीर वबा करोना से लडने के लिए मजीद 3 करोड डॉलर की इमदात का एलान कर दिया हैडलाइन आपने जानी अब खबरे तफसील के साथ कनेडियन वजीरादम जस्टिन टूडो का कहना है कि विफाकी हकोमत करोना वाइरस से नब्रुद आजमा होने के लिए कौमी सताह पर मेडिकल और रिसर्च के शोबे में इजाफी 1.1 बिलियन डॉलर देगी कातरी डिल expressions का झाल में जडिकलादम प्रomme ग endurance कोवानना का पांज को शूपे लना फिरेट question प्रवाजब रादोना को अिम्राइन सब्सकिन ही चेम्मान छाजाो, किरते है फिर्क रह चे छिर्शा साम में way चाहना को जा आफज को औरे जियर्शे अऱ्राइना किईया है तेली ब्रीफिंग के दुरान टूडो ने कहा कि सहते आमा के एकदमाद के सबब केनेड़ा सही राह पर गामजन है हमें सिर्फ आएंदा हफतों के बारे में बलके महीनों के बारे में सोचने की जरूरत है तूडो का कहना था कि जिन सूबो ने फोच की मदद की तरखास्त की है और ने मदद फराहम की जाएगी जिन सूबो ने फोच की मदद की जाएगी चीन की जानब से दो किनेडियन की गिरफतारी को पाइशो दिन मुकमल होने पर टूडो का कहना था कि कौनसल खानों को करोना वाइरस की वज़ा से जेलो तक रसाई से रोका गया है उनका कहना था हम माइकल स्पेवर और माइकल कोवरिक के मामले पर इंतहा इतन दही से काम कर रहे हैं करें के पर था ठंच माता हम ब Leon कोवरिक के ज autor थाना माइकल कोवरिक को कि ए번 हान below कि तेंग कापरी क मैद को मैं हूख ब्रूब सक है और reci上ig कि को अ म।ूबने to express our continued concerns and desire to see them released soon. The COVID-19 crisis has the Chinese system in a position of not allowing consular visits, but we have been assured that they are in a facility in a region that is not particularly affected by COVID-19, although we are continuing to press both for more details and for better access करोना वारस के बाइस कैनेडा में हलाक होने वाले अफराद की मजमुई तादाद 2,000 तक जा पाँची है इस हवाले से मजीद चानते हैं कैनेडा में करोना वारस से हलाक होतु की तादाद 2,000 से तजाब उसकर गई कैनेडा में करोना वारस पहलने का सिलसला जवारी है मुल्क में करोना वारस के इस हिसकी तादाद 4,190 हो चुकी है करोना वारस के बाइस कैनेडा में हलाक होने वाले अफराद की मजमुई तादा 2,000 तक जा पहुंची है हलाक अफराद में आदी हलाकतیں उन मौमर अफराद की हैं जो क्यूबिक और ऑंटेरियो के लॉंग टरम केर सेंटर्स में मुकीम थे आखरे इतलाओं के मताबिक इस वक तक सबसे ज़ाद अफराद क्यूबिक में मतासर हुए हैं की तादाद 21,000 के करीब तक जा पहुँची हैं और हलाकतों की तादाद 1134 हो गई है और्टेरियों में 510 नए केसिस सामने आने के बाद 12,245 अफराद में करोना वारस की तज़्दीक हो चुकी है जबके 669 अफराद हलाक हो चुके हैं अलबर्टा में 3400 से जाएद अफराद मतासर हो चुके हैं और वहां अमबाद की तादा 66 है बिर्टिश कॉलंबिया में 1795 अफराद करोना वारस से मतासर हुए सूबे में अमबाद की तादा 90 है फोर्ट का कहना है के वफाकी हकोमत से बाजाबता इजाफी वसाइल की दर्खास करेंगे जिसमें कैनेडा की पबलिक हेल्थ एजनसी और कैनेडियन फोर्सिस के अहलकार शामिल है मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में उन्टेरियो के प्रिमियर की जानिट से लॉंग टर्म केर सेंटर्स में क्रोना वारस के पहलाओं पर काबू पाने के लिए फोर्ज की मदद तलब की गई है फोर्ट का कहना है के वफाकी हकोमत से बाजाबता इजाफी वसाल के दर्खास करेंगे जिसमें केनडा की पबलिक हेल्थ एजनसी और केनेडियन फोर्सिस के हलकार शामिल है उनका कहना था के पांच केर होम्स ने तरजीही बुनियादों पर फोज को तायनात किया जाएगा सूबे के लॉंग टर्म केर होम में कम असकम 448 अमवात हो चुकी है डग फोर्ड ने प्रेस कांफरेंस में लॉंग टरम केर सेंटर्स की सूरते हाल को जंगल में लगी आख से तश्वी दी है और इसके लिए फॉर एक दामात को नागुजीर करार दिया है फोट का कहना था कि हमसुवे में पांच ला College केर संटर के लिए फाजी अहलकारों की दर्खास की गई है ताहम ये नहीं बताया गया कि कौन से Quando track केर संटर में आहलकारों की जादा जरूरत है पोर्ट का कहना था कि करोना वारस की वज़े से लगाई गई पाबंदियों की वज़े से शेहरियों को मुश्किला दरपेश है लेकिन इस सलसले में लोगों को सब्रों तहमल का मुझाहरा करना चाहिए उन्होंने कहा कि हकूमत पर मौशी पाबंदियों के हवाले से दबाओ मौजूद है जिस पर आएंदा चंद दिनों में नई हिदाया जारी की जाएंगी अमरीका और कानेडा के माबें सरहदी पाबंदियों की मुद्द बढ़ाए जाने पर इत्फाक ऐसे वक्त में हुआ कि जब करोना वारस के फिलाओ हलाकतों और मुब्तला होने वाले अफराद के तादाद के लिहाज से अमरीका सरे फेरिस्ट है इस हवाले से मजीद चानते हैं कैनेडा और अमरीका की सरदों को स्यासी पना के मुतलाशियों के लिए खोल दिया गया है जबके दोनों मुमालिक की सरद के तारीखी लागडाउन में तोसी की गई है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक जो लोग बेकाइदा तोर पर कैनेडा में दाखिल हुए है उन्हें अब भी वापिस किया जा रहा है लेकिन जो लोग जमीनी सरदी दफातिर में पहुँचते हैं और मायार पर पूरा उतरते हैं वो अब महाजरीन के दावे दाएर कर सकते हैं अमरीका और कैनेडा के माबें सरदी पाबंदियों के मुदद बढ़ाई जाने पर इतिफाक ऐसे वक्त में हुआ है जब करोना वारस के फैलाओ, हलाकतों और मुबतला होने वाले अफराग की तादात के लिहाज से अमरीका सरिफ फैरस्त है हुकाम का कहना है के कैनेडा और अमरीका ने करोना वारस के फैलाओ के खत्रे को मद्दे नजर रखते हुए आएंदा 30 दिनों तक सरहत को बंद ही रखने का फैसला किया है ये एक अहम फैसला है जो दोनों मुमालिक के लोगों को महफूज रखेगा करोना वारस के फैलाओ को रोकने के लिए अमरीका और कैनेडा के दरम्यान गएर जरूरी सरगर्मियों के लिए 21 मार्च से ही सरहत बंद है सिर्फ जरूरी अश्या और तिबवी और हंगामी सूरत हाल के लिए ही सरत अबूर की ज़ा सकती है मौन्ट्रियाल के एक हस्पताल में कैंसर और डालेसिस के मरीज भी करोना वारस से मतासिर हो गए हस्पताल के पांच वार्ट और चार मंजिलों में 122 मरीज करोना से मतासिर हुए है मजीज जानते हैं इस रिपोर्ट में मौन्ट्रेयल की एक स्पिताल मी कैंसर और डायलस के मरीज भी करोना वारत से मता niño कimately हो गाए। इस्पिताल के पाँच वड़ और चार मंजिलों में से 122 मौरीज करोना से मताqué है। हेल्थ केर वर्करज का कहना है कि छोटे कमरों में फासलों को बरकरार रखना मुमकिन नहीं मॉंट्रियाल में अस्पतालों का निजाम समालने बाले अधारे की जानब से कहा गया है कि मरीजों को आईसोलेशन में रखने के तमाम एक्दामात कर रहे हैं हमारी तरजी, हमारे मरीजों और अपने अमले की सहत और हिफाज़त है हम इंफेक्शन की रोक थाम और काबू पाने की प्रोटकोल को हमेशा सकती से नाफस करते हैं और हमेशा नई हिदायात पर अमल भी करते हैं माहिरीन की जानब से शहर के दीगर अस्पतालों में भी करोना पहलने का ख़चा जाहर किया गया है क्योबेक के प्रीमियर ने लॉंग टर्म केर सांटर्स में अमले की कमी के सबब वफाकी हकूमत से मजीद एक हज़ार फॉजी एहलकार बेजने की दर्खास की है मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में कैनेडियन सूबेक क्यूबेक में लॉंग टर्म केर होम्स अमले की कमी का सामना है जोहां रोजाना की बुनियाद पर दर्जन और अफराद करोना वारस के सबब हलाक हो रहे है सूबेक के क्यूबेक के प्रेमियर ने लॉंग टर्म केर सामना है हमने मुक्तलिफ शुबजात से मेरिकल स्पेशलिस, नर्सिस, नर्सिंग, स्टूरिंट और स्टाफ को तायोनात किया है ताहम उसके बावजूद हमें तर्बेती आफ़ता अमले की कमी का सामना है उन्होंने कहा कि हमें ऐसे हेल्थ केर वर्कर्स चाहिएं जो दो हफ्तों तक मुतलिका लॉंग टर्म केर सेंटर्स में मुकमल वक्त के लिए जिमेदारियां सर अन्जाम दे सके आलमी दारे सेहत ने खबरदार किया है कि करोना वार्स लंबे अर्से तक रहेगा लॉकडाउन में नर्मी या इसे खतम करना वार्स के लिए दुबारा सर उठाने जैसा होगा इस वाले से मजीद जानते हैं दुनिया भर में करोना वार्स से मतासरा अफरात की तादा 27 लाग हो चुकी है जबके उस से हलाकते 1,86,235 हो गई आजमी दारा सिहत ने खबरदार किया है कि करोना वार्स लंबे अर्से तक रहेगा लॉकडाउन में नर्मी या उसे खतम करना वार्स के लिए दुबारा सर उठाने जैसा होगा इसमें में करोना के अब तक 2,13,024 मुस्द्दिका मुतासरीं सामने आए हैं जबके इस वाबास अमबाद 22,160 हो चुकी है इटली में करोना वार्स की वाबासे मजमूई अमबाद 25,085 हो चुकी है जहां इस वार्स के अब तक कुल केसिस 1,87,327 डिपोर्ट हुए है फ्रांस में करोना वार्स के बाइस मजमूई हलाकत 21,340 हो गई जबके करोना केसिस 169877 हो गए जर्मनी में करोना से कुल अमबाद की तादाद 5315 हो गई जबके करोना की केसिस 150648 हो गई बरतानिय में करोना से अमबाद की तादाद 18100 हो गई जबके करोना की केसिस की तादाद 13495 हो गई तर्की में करोना वारत से जाब हाक होने वालों की तादाद 2376 हो गई जबके करोना के कुल केसिस 98674 हो गई इरान में करोना वारत से मरने वालों की कुल तादाद 5390 हो गई जबके करोना के कुल केसिस 85996 हो गई चीन में करॉना से कुल हलाकते 4,632 हो गई है जब के कुल करॉना केसिस 82,798 हो गए करॉना वारत से रूस में कुल अंबाथ 513 हो गई ही जब के उसके मरीजों की तादा 57,9999 हो चुकी है साओधी अरब में करोना वारा से अब तक कुल अमवाद 114 रिपोर्ट हुई है जब कि उसके मरीजों की तादाद 12772 तक जा पहुँची है वजीर खजाना का कहना है कि साओधी हुकूमत सहते आमा को नुकसान पहुचाए बगएर अक्तिसादी सरगर्मिया बातद्रीज बहाल करेगी इस हवाले से जायजे तैयार किये जा रहे हैं उन्होंने कहा कि करोना बहुरान के नुकसानात का मकाबला करने के लिए आलमी बरादर के साथ मिलकर करोना की ताज़ा सूरत हाल पर नज़र रखे हुए हैं अमरीकी सदर डॉनल्ड ट्रम्प ने करोना लॉकडाउन से मुतालिक कहा कि अमरीका में वेंटीलेटर्स का मसला हल हो चुका है और पाकिस्तान को जरूरत के मताविक वेंटीलेटर्स पर आहम करेंगे मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में अमरीकी सदर डॉनल्ड टॉंप ने करोना लॉकडाउन से मुतालिक कहा कि अमरीका में वेंटीलेटर्स का मसला हल हो चुका है और पाकिस्तान का उस जरूरत के मताबग वेंटीलेटर्स पर अहम करेंगे صدر ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ اب امریکہ میں کرونا کیسز کی شرعہ میں کم ہی آ رہی ہے ممکن ہے یہ وائرس واپس نہ آئے انہوں نے کہا کہ ریاستوں کے گورنرز کو تمام سہولیات پراہم کر رہے ہیں اور تمام ریاستوں کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں اب ریاستوں کو کھولنے کے لیے نئی گائیڈ لائنز جاری کی جائیں گی ڈانل ٹرمپ نے اعلان کیا کہ امریکہ کے بڑے شہروں میں ائر شوز کریں گے جس کا مقصد ہیلت کیئر ورکرز کو خراج تحسیم پیش کرنا ہوگا واضح رہے کہ امریکہ کرونا وارث سے سب سے زیادہ متاثرہ ملک ہے جہاں نہ صرف کرونا مریض بلکہ اس سے حلاقتیں بھی دنیا کے تمام ممالک میں سب سے زیادہ ہیں امریکہ میں کرونا وارث سے اب تک 47,681 افراد موت کے موہ میں پہنچ چکے ہیں جبکہ اس سے بیمار ہونے والوں کے مجموعی تعداد 8,44,92 ہو چکی ہے چینی وزارت خارجہ کے ایک بیان کے مطابق امداد کا مقصد ترقی پذیر ملکوں کے نظام صحت میں بہتری لانا ہے مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں چین نے عالمی ادارہ صحت و ایچو کو عالمگیر وبا کرونا سے لڑنے کے لیے مزید تین کروڑ ڈالر کی امداد کا اعلان کر دیا چینی وزارت خارجہ کے ایک بیان کے مطابق امداد کا مقصد ترقی پذیر ملکوں کے نظام صحت میں بہتری لانا ہے یاد رہے کہ چین نے اس سے پہلے مارچ میں بھی عالمی ادارہ صحت کو دو کروڑ ڈالر کا عطیہ دیا تھا چین کا و ایچو کو امداد کرنے کا مقصد یہ ہے کہ کرونا وارث سے پھیلنے والے وبائی مرز کے خلاف بین الاقوامی تعاون میں مدد فراہم کی جوا سکے دوسری جانب امریکی وزیر خارجہ مائک پومپیو نے چین سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اپنی حساس لیبوٹریوں کے معاینے کی اجازت دیں مائک پومپیو نے وارث کے وہان کی تجربہ گاہ سے لیک نہ ہونے کے دعووں کے حوالے سے کہا کہ یہ بات بڑی اہم ہے کہ ایسے مواد کو محفوظ طریقے سے ہینڈل کیا جائے تاکہ ہاتھ ساتھی طور پر پھیلنے سے بچا جا سکے اب تک کے لیے اتنا ہی مزید خبروں اور اپ ڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ٹاک ٹی وی ڈیٹیو پر تاک ٹی وی کا چینل سبسکرائب کیجئے اور نوٹیفکیشن کا بٹن بھی دبائی کسی کسام کا چیلنجن زمانہ ہو ٹاک ٹی وی اپنے ویوز اور نیوز لانے میں دیر نہیں کرتا آپ کا تعاون بھی ہمیں چاہیے ٹاک ٹی وی کو اگر آپ سپانسرز کر سکیں آپ اشتہار دے سکیں تب بھی ہم آپ کے بہت شکر گزار ہوں گے